Hello friends and welcome back to my channel तो दोस्तो आज के experiment में हम लोग के पास है ये अनार है अशोगा का जैसे आप लोग देख सकते हैं और हमारे पास है लर अब हम लोग क्या करेंगे इस अनार जो है इसके अंदर एक अनार लेंगे दोस्तो और अनार के अंदर में हम लोग ये क्या करेंगे और जला के देखेंगे कैसा चलता है दोस्तो और वीडियों में चार-पांच लर लोग लगा देते हैं लेकिन मैं दो ही लगाऊंगा ताकि एफेक्ट जो है अच्छा से आया तो चलिए दोस्तो अब एक्सपड़िमन्ट चालो करते हैं तो दोस्तो अब हमारे पास ये force-up है हमारा और हम लोग बस इसमें यहां पर side में कुछ इस तरीके से hole कर देंगे यहां पर अनार के बिल्कुल इधर जैसे आप लोग देख सकते हैं तो चलिए होल करते हैं और फिर इसमें फिट करके देखते हैं और होल जो है दोस्तो थोड़ा बड़ा करना होगा इस तरीके से क्योंकि इसमें बहुत सारे जो है फ्यूज होते हैं जैसे आप लोग देख सकते हैं यह पहला होल हमारा हो गया, जैसा आप लोग देख रहे हैं, और एक और होल जश्ट इसके पीछे यहाँ पर कर देते हैं हम लोग, बिल्कुल इस तरीके से, तो दोस्तों, यह हमारा दूसरा होल भी है, हो गया है, यह रहा हमारा दूसरा होल, अब बस हम लोग क्या करेंगे, यह रहा हमारा इसका पतीला, इसको हम लोग यहाँ पर कुछ इस तरीके से, जैसा आप लोग देख सकते हैं, हम लोग डाल देंगे, जैसा आप लोग देख रहे हैं, और इससे क्या है, ग्लू गन से चिपकाना होगा, नहीं तो यह गिर जाएगा, तो मैं इसे चिपका देत तो चलिए दोस्तों अब इसे जहाँ के देखते है किस तरीके से कैसा मझा आने वाला है जलिए देखते हैं तो दोस्तो अब जो हम लोग जलाने वाले है वह है यह अनार प्लास भिजली का लडिए तो चलिए देखते कैसा ज Almost टाई यह तो दोस्त इसमें सिर्फ एक ही फटा एक जो है बज गया तो दोस्तों वीडियो गर अच्छा लगा होगा तो लाइक जरूर कीजेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद